ग्रामीण क्षेत्रों में अनेक प्रकार की ऐसी जड़ी बूटियां पाई जाती हैं जिसका आयुर्वेद में बहुत महत्व है। इन जड़ी बूटियों से कई बीमारियों का इलाज भी किया जाता रहा है। इन्हीं जड़ी बूटियों में से एक है शतावरी का पौधा। शतावरी एक दुर्लभ पौधा होता है। आयुर्वेद में हजारों सालों से इसका प्रयोग होता आ रहा है। यह पौधा बहुत दुर्लभ पौधे की श्रेणी में आता है, लेकिन अब इस पौधे का रोपण भी संभव है। इसके लिए लाल दोमट व काली मिट्टी की आवश्यकता होती है। यह बेल या झाड़ के रूप में ही विकसित होता है। इसकी लताएं झाड़दार होती हैं जो चारों ओर फैल जाती हैं। आयुर्वेद में शतावरी पौधे का प्रयोग अलग-अलग तरीकों से कई सालों से होता रहा है। इस पौधे से बनी दवाइयों के उपयोग से पहले दवा की उचित मात्रा, विधियां, उपयोग के तरीकों के नियम की पालना बहुत जरूरी है। मुख्य रूप से शतावरी का प्रयोग भिन्न-भिन्न बीमारियों में किया जाता रहा है। आयुर्वेद डॉक्टर किशन लाल ने बताया कि शतावरी के पौधे के फूल सफेद रंग के बेहद खूबसूरत और अच्छी सुगंध वाले होते हैं। इसका प्रयोग कई दवाइयां बनाने में किया जाता रहा है। अब शतावरी के पौधे की खेती भी होने लगी है। इस पौधे का रोपण जून जुलाई मानसून की बरसात में किया जा सकता है। मुख्य रूप से शतावरी पौधा हिमालय क्षेत्र में पाया जाता रहा है।
शतावरी का पौधा। शतावरी का आयुर्वेद में बहुत बड़ा महत्व है। इसे कई प्रकार की दवाइयों के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। जो हिमालय क्षेत्र में जो पाया जाने वाला एक पौधा है, जो वर्तमान समय में जून और जुलाई के समय में ये पौधारोपण किया जाता है और इसे वर्तमान में गमले के रूप में भी इस पौधे इसका पौधा लगाया जा सकता है, जो गमले के रूप में भी इसको विकसित किया गया है। इस शतावरी शतावरी के पौधे में आयुर्वेद में इसे कई प्रकार के इला, इलाज किए जाते हैं, जैसे अनिद्रा के रोग को दूर करना है, बवासीर के रोग को दूर करना है, सांस के मरीजों के लिए इसको इसको उपयोग में लाया जाता है। और इसके साथ साथ अनेक बीमारी जैसे गर्भवती स्त्रियों के लिए भी है, कमजोरी दूर करने के लिए भी है, ऐसे कई प्रकार के इस आयुर्वेदिक दवाइयों के रूप में शतावरी के पौधे का प्रयोग किया जाता है।